असलाम अलेकूं मम्मी जायका में आपका स्वागत है आज हम कीमे के समोसे बनाने जा रहे हैं यह कीमा मटन का हैं सबसे पहले हम 200 ग्राम जितना कीमा लेंगे दो टेबल इस्पून अद्रख लशन का पेश यह 100 ग्राम पुदीना और कोतमीर है हरा दनिया और पुदीना यह पांच प्याज लेंगे एक टेबल इस्पून टीली फ्लैक्स एक टीश्पून नमक एक टीश्पून गरम मसाला और आट से दस हरी मिर्च सबसे पहले हम ग्यास को अन करेंगे और हमारा मतन कीमा समें डाल देंगे अब हम इसमें अधर ग्लसन का पेश डालेंगे नमक डालेंगे पीशावा गरम मसाला और रेट टिली फ्लैक्स और हरी मिर्च को बारी बारी काट लिया इसको भी डाल देंगे हम इसको बराबर से मिक्स करेंगे और दसे पंदा मिनट के लिए स्कॉन कुक करने के लिए हुक होने के लिए रग देंगे एक छोटी तोड़ी पानी डालके दसे पंदा मिनट करेंगे इसकी इस्टफिंग की तैयारी कर लेते हैं सबसे बहुत हम प्याज को रफली चौप करेंगे अब हम प्याज को चौपर में डालके इसको बारिक बारिक चौप करेंगे प्याज एकदम बारिक चौप होनी चाहिए इसको बारिक चौप करेंगे देखिए हमारी प्याज और पुदीना और अधा दनिया चौप हो चुका है अब हम इसको प्रेट में निकाल लेंगे यह कीमा हमारा हो चुका है अब हम इसका पूरा पानी सुखा लेंगे फ्लेम को तेज कर देंगे इसमें पानी बिल्कुल नहीं रहना चाहिए और हम गैस का फ्लैंग आफ कर देंगे और इसमें धुंगार करेंगे धुंगार से समोसे का ठेस्ट बहुत अच्छा आता है यह हमने कोईला जला लिया है इसमें कोईला डालेंगे और उपर से थोड़ा सा तेल डालेंगे और जब देंगे अब जब तक यह हमारा पुदिना गोदूर और प्या चौप हो चुकी है अब हम इसका सारा पानी निकाल लेंगे तो कि समोसे में इसका पानी बिल्कुल नहीं होना चाहिए वरना वो गीले हो जाएंगे और कुरकुरे नहीं बनेंगे अब इसका हमने सारा पानी इस तरह से दबा के निकाल लेंगे अब इसको हम पैक देंगे अब हम पंके के नीचे इसको हलका सा सूखने के लिए रखेंगे यह कीमा हमारा ठंडा हो चुका है यह देखिए अब हम इसको एक बावल में ट्रांस्वर करेंगे अब हम यह प्याज पुदिना कोत्मी हरीमीज का मसाला भी इसमें डाल देंगे और इसको अच्छे से मिक्स करेंगे यह देखिए मसाला हमारा अच्छे से मिक्स हो चुका है अम थोड़ा सुखा मेदा लेंगे इसमें पाणी डालके इसकी लई तयार करेंगे आप चाय तो इस लई को पका भी सकते हैं यह लई समसे की पट्टिया चिपकाने के काम आएगी अब हम समसे की पट्टिया लेंगे और इसको फोल्ड करेंगे पहले ऐसे और ऐसे करके एक कौन जैसा बनाएंगे यह देखे हमने कौन जैसा बना लिया है अब हम इसमें यह मसाला भरेंगे अब यहां पर अंगुठा रखे इसको यहां से ऐसे बंद करेंगे फिसको पलटके फिर यहां ऐसे अंगुठा रखे ऐसे बंद करेंगे और यहां पर लई लगाएंगे और लई से इसको चिपका देंगे अब आपको एक और समोसा बनाना बताती हूँ पहले ऐसे करेंगे फिर इसको ऐसा करके जैसे मेंदी का कॉन होता है वैसा कॉन बनाएंगे अब हम से इस्टफिंग भरेंगे जो कीमे का मसाला है वो अब यहां से अंगुठा रखके ऐसे फोल्ड करेंगे फिर यहां पर भी अंगुठा रखके ऐसे फोल्ड करेंगे और यहां पर मेंदी की जो हमने लई बनाई है वो लगाएंगे और इसको यहां से चिपका देंगे अब हम इसमें ऑईल डालेंगे हो है ओईल पो थोड़ा गर्म होने देते हैं हाइफ लेम पर अगर हाइफ लेम पर तलेंगे तो यह अंदर से कच्छे रहे जाएंगे हम इसको पलतेंगे और गोल्डन कलर होने तक इसको तलेंगे यह देखिए समझे हमारे गोल्डन ब्राउन हो चुके हैं अब हम इसे प्लेट में निकाल लेंगे यह देखिए हमारे कितने क्रिस्पी समझे हैं इसको हम कारके दिखाते हैं इसको सॉस के साथ सर्व करेंगे कि देखिए कितने क्रिस्पी है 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 कि मेरी ये रेसिपी पसंद आए तो प्लीज प्लीज आप ट्राई जरूर कीजिए उसको लाइक कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए अल्ला आफीज